तरनिंग स्टेप नहीं खुल रहे अगर आपके तो आपके लिए आज का वरकाउल बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है आज रनिंग नहीं करके बताऊंगा सिप एकसाइज बताऊंगा एकसाइज कौन-कौन सी होती है पहली एकसाइज आप देखी रहे हो रनिंग कर रहे हो वार्मप कर लीजिए आप वार्मप के बार यह करीए आपके पेर फूरे खुलने चाहिए आप रुख जाओ रहा है इससे क्या होगा आपको पेर उठावेगा एक पेर उठावेगा अब देखो अब यह बच्चा है अभी छोटा है नया आया है मतलब मैं एकसाइज को इसक आपके स्टेजिंग अगर यहां पेर रखे आप किसी के सपोर्ट लिए करने पेर रख लीजिए और आपका पूरा सीधा और जा रहा है बीना गुषने मोड़े और नीची वाला पेर सामने होना चीए तो मतलब आपके रणिंग स्टेप अच्छे अगली एक साइज आपको है उतना ज्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए तो वह बहुत ही ज्यादा फाइदा सेकंड एक्साइज साइड में अब इसमें क्या हो रहा है आपकी जो लोवर मसल्स हैं यह हैंस्ट्रिंग और ग्रोइंग मसल्स है वो इस्टेच हो रही है तो रणिंग में जब आपके जिए मसल्स रहेंगे वह पूरी सही तरीके से खुलेंगे तो आपके अपने आप खुलने लगेंगे यह तो हो गया हमारी एक्साइज जो तीन एक्साइज बताई आपको करना स्टेचिंग कौन कौन सी कदमी स्टेप खुलने के लिए बेढ़ जाओ अपने जगा प पूरी स्टेचिंग खुल देते हो तो आपको रुणिंग स्टेप खुलने में कोई नहीं रोक सकता अच्य अच्छे खुल लेंगे तो आपको यह एक्साइज करना है वरकाउट के बाद स्टेचिंग में आती है इससे कि हैम्सिंग मसल्स और आपकी बैक बोन मसल्स है वह फ्लेक्सिबल बनेगी तो आपको रनिंग स्टेप खोलने से कोई नहीं रोप सकता अच्छे आपकी रनिंग स्टेप अच्छे से खोलेंगे दोनों तरब करना है इसमें और इसके बाद जो अगली करनी दोनों पर चिपका गए करना दोनों पेर पास में कर लो फकड़ो पेर नहीं बच्छा है इसको करना नहीं आ रहा नया है दो लेकिन ये इसको ये रिप्रश्ड कि और नहीं होना चाहिता है कंसे कम आपको 5-10 सेंट यहांपर होल्ड करना है लिट जाओं हों अगली जो पर उठाओ एक यह वाला लोग्स इससे आपको हैं पर स्ट्रेच घंट ने बहुत ही ज़ादा कारगास थे यह बहुत जरूरी है आप करें डेली भी कर सकते कोई इससे कोई दोराई निया कोई नुकसान नहीं होगा आपको इसा लगा हमारा वीडियो कमेंट करके जरूर बता है अगली बार फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ जबते के लिए जय हिन जय वारत